ताकारं भुजग सयनं पदमनाभं सुरेसं विश्वाधारं गगन सद्रिसं मेगवर्णं सुभांगं लक्ष्मी कांतं कमलनयनं योगी भिर्ध्यान गम्यं वन्दे विश्णुम् भव भयहरं सर्बलो कै कनाथं संपुन दर्शक तथा स्रोता महनुभाभरू नमस्कार पाप मोचनी एका दसी ब्रत पूजन वीधी एवं संस्कृत माहत्नु विशेस एस्रिंखलामा हजर हरलाए हार्दिक स्वागत छदर्शक महनुभाभरू मिती बिक्रम संगवत दहजार अठाहत्तर साल चैत्र महिना को चौद गते सोमबार तदनुसार इसवी य संगवत 2022 मार्च महिना को 28 तारिक का दिन मा पाप मोचनी एकादसी ब्रतक को आगमन भैको सा यो दिन मा हमिले जानी न जानी एकादसी को आराधना गर्न गई राखी काशों ब्रत बसन गई राखी काशों पूजन गई राखी काशों दर्शक भानुभावरो येस एका दसी को ब्रत कथालाय हमिले अगारी ने प्रस्तुत गरी सके काशाओं यो श्रिंखला मा भने हमीले ब्रत मा कसरी पूजन गार्ने संबब होने ले बिदीवत रुपमा नत्र सामाने रुपमा कसरी पूजन गार्ने अनि मंत्र सो रुपमा रहेको संस्कृत महात्मे के रहेको सा त्यों कुरा प्रस्तोत गर्न गई राके का सुदर्शक महानुभाब বરદીં বીરદીરલી বૂસીત हजर लेती मंत्र हरू चारण गर्दे भगवान लाई पूजन गर्न सक्ण हों छा बिशिस बिशिस मंत्र हरू डिस्क्रिप्शन बक्सापनी होने चाना हमी धिला नगरी काना पूजा बीधी तरफने प्राविश करने गई राखी कास हो हजर हडले बिहान सबेरे उठे रस्नान गरेरा सुद्ध बस्त्र हरू धारण गरेरा तिसे गरी भगवान का भाड़ा कुणा हरू पखालेरा नी जौप तप इत्यादियत तैनिक रूप मा गर्ने पूजन बिध्यरू गरी सके पसी पूर्वा तर्फा दायबाट दियो बीच मा गडेश्ची रे देब्रे तर्फा कॉलस को रूप मा जेपनी स्थापना गर्द्याओन भैकोचा ती स्थापना गरेरा दियो बालेरा अगाडी बीच मा लक्ष्मी नाराण भगवान लाई थाली माथी राखेरा होस अथवा काटको मेखला माथी राखेरोस कस्थरी राखनी कर्णु भैकोचा तिससरी न तैयारी गरेरा तिसपशी भगवान का रूप मा साली गराम हुने सक्डशा अत्वा मुर्ती हुना सक्डशा तस्बीर हुने सक्डशा भगवायन स्री लक्ष्मी नारायन को प्रतिमा जोपनी होनोंच वहलाई समधिर राखना सकनोंच पुजन का लागी सुद्ध जल तेसे गरी आर्ग्या तयार गरना सकनोंच तेसे गरी चन्दन अक्षता जाउतिल हरू हरेक सामागरी हरू तयार गरना सकनोंच अक्षता बिश पूजा का सामागरी हरू तयार गर्ण सक्ण होंचा। पूजा का सामागरी हरू तयार गर्ण सक्ण होंचा। सहस्र कोटी युगधारीडे नमहा। अत्वा ओम्स्त्री दीपनाराय अडाय नमहा भंदे आपुस्नकभायकारेक सामागरी हरू आरपण गरेरा पुजा कर्ण सक्ण होंचा। सम्पुण तीर्था हरू सम्पुण बरुर्देव हरू सम्पुण नदी हरू सवैलाय सम्जर पुजा कर्ण सक्ण होंचा। अम कलसस्य मुखे बिष्डो कंठे रुद्र समास्त्रिता। मुलेत स्थे स्थितो ब्रम्हा मद्दी मात्री गडा स्मृता। कुक्षवतु सागरा सपता सपत दुई पाब सुन्धरा। रिग बेदो थ यजर बेद साम बेदो प्य थर बण। अंगैच सहिता सरवे कलसंत समास्त्रिता। यसरे कलस्त्र पनी हरेक सामागरी और आरपण गरेर पुजा गरी सक्थे पची। तेस पची गडेश ची का प्रतिमा जोपनी हुनोंचा वहलाई। विग्ण विनास गडेश भागवान सम्धिर पुजा गर्ण सक्थे। वक्रतुन्ड महाकाय कोटी सूर्य समाप्रभा निर्विग्नम कुरुमे देव सर्वकारे सुस्तर बदा। अथवा उम गंगडपतै नम्हा भंदे हारेक सामागरी ले पुजा गर्न सक्थे। अन्य के भागवान अरू लक्ष्मी नाराण को एका दसी बीसेस अन्य भागवान अरू उन्छा भने। वारको पनी यो समय में पुजान गरेरा दो बत्ती बालेरा सबी लाई देखायरा अन्य लक्ष्मी नाराण भागवान को पुजान तर्फा आगी बढ़ना सक्थन हुन्छा बिहाना साज दोई पटक नहीं गरे पनी अथवा साजा मात्रे गरे पनी एही बीदिले पुजान गर्न हाला सावे भन्दा पहीले सालिग राम होनु ंठाबने ठीकेशा न दर अन्य भागवान बीसेश कर मूरती हुन्छा अथवा हजरोर का नया मूरती हरू होनु ओने अधवान करने पनीहुन्छा नया होनु उन्ना सदे पुजन गाड़ने गार्द नुबायको छावने आफवान ना गारेपनी होंचा थोरे फुल जल अरपण गरदेने सक्णोंचा आवहनम समर पयामी ओम्स्री लक्ष्मी नारा एडाभ्याम नमहा भन्न सक्णोंचा असन भनेरा कुष्मी नारा एडाभ्याम नमहा भन्न सक्णोंचा ओम्स्री लक्ष्मी नारा एडाभ्याम नमहा भन्न सक्णोंचा तेस पछी हजर हरुसंका संबाभ होंचा वने दोद दही घ्यो महा चीनी ले भगवानला इस्नान गरावन होला मचुट्टा छुट्टेई पटक वहारुको ना मंत्र उच्छारण गर देने सु ये दी हजर हर्लाई संबाभ होतेयना वने कुने एकजी च्छा वने तेसेहिलाई समझेर पानी हजुले सबवै समझेर पांच परक समन्वाईदिना सक्णोंचा सबवै भंदा पईले अजले दाही महार घ्यू मिसायर भगवाला चड़ाई देना सक्णू होंचा मदुपरकम समर पयामी उम्स्री लक्ष्मी नारा एड़ा भ्यम नमहा भननना सक्णू होंचा यसेरी दुद्दाई घ्यू महाची नी चड़ाउदा त्य चड़ाई सके पची अंतेमा जल पनी चड़ाउना सक्णू होंचा तिस सिकरिस्तावे भन्दा पैले दुद्दे नारा एड़ा भ्यम नमहा भननना सक्णू होंचा तिस पची दाईले नाईदिन सक्णू होंचा ददिस्ताणम समर पैयामी भननना सक्णू होंचा गिवले नाईदिन सक्णू होंचा गृतस्ताणम समर पैयामी भननना सक्णू होंचा तिस पची भगवानला पूचे रहे ईव्टाराम रासन में बिराजमान कराए रहा अथवा फूलर विछायरा जौ तीलर विख्षायरा पैलो बश्तर विछायरा त्यामा थी भगवानला बिराजमान गराउनू सक्णूचा अ समपुजा गारे का थाउमा पुजा गरने भाई त्या मैं थी फूलरू बीच्छायर भगवानले राखनवाला तिस पची भगवानले बस्त्र केई छावने आरपण गरी दिने सक्णुँचा बस्त्रम समरपयामी ओम्स्री लक्ष्मी नारा एडा भ्याम नमहा भर्न सक्णुचा जने चड़ाय दिने सक्णुचा यग्यो पवीतम समरपयामी ओम्स्री लक्ष्मी नारा एडा भ्याम नमहा भर्न सक्णुचा सुद्ध जलार फ्यण गरी दिने सक्णुचा सुद्ध दकस्तानम समरपयामी पूलारू चालाईदेने सक्णोंच बिवीद परकार का पुस्पाडी समर्पयामी ओम्स्री लक्ष्वी नाराय और अभ्याम नम्हा भर्न शक्णोंच एसपची एका दसे विसेश सीर्देखी पाउसम्मा बिवीद मंत्रहरूले भगवान को पूजन गर्ने सक्णोंच मैं मं मंत्रहरू उच्चारण गर्न गई राखे को सो अतिनते धीला उच्चारण गर्ने सो हजुर हडली पनी सगे उच्चारण गर्र भगवान को पूजन गर्नु हला भगवान का सीर्देखी पाउसम्मा जव तेल तुलसी पत्रहरू तिसी गर्याणने बिभिने सामागरी फूल अले पुजन गर्दे गर्णु हला धुजन गर्दे पुजन गर्दे गर्णु हला तुदियम बस्तु गोविंद तुभ्य मेव समर्पितम ग्रिहाण सुमखो भूत्वा प्रसीद पुरुसोत्त महा भन्दै हजूरु लिति प्रसादर भगवानलाय चड़ाय दिनसक्ति होंच hyझ peeling बस्तो हुओ हजूरु लायनय आरपनगरेकोच चुआ परश्रन पही दिन वलावन्डर आनि जाल आरपन गरिदन सक्नुच चन्दन लगाय दिनसक्ति होंच तीस पची भगवानला इसुपारी चड़ाय दिन सक्णूँचा तामबूलं समरपयामी ओम्स्री लक्ष्मी नारा इनाभ्याम नमहा भन्न सक्णूँचा युटा केप फाल आरपण गर दिन सक्णूँचा फालं समरपयामी ओम्स्री लक्ष्मी नारा येणा भ्याम नमहा भन्ने सक्नों चा आनी चंदन चलाय धिने सक्नों चा करोद वरतनम समर पयामी अमस्री लक्ष्मी नायरा यणा भियाम नमहा भन्न सकनोंच ये कि पीजिल अब दरभ्यम समर्बधיा में जत्बृ चामर चावाने हमकी दीन सकनोंचा नत्रेवटा फूल ले हमकी दीन सकनोंचा चामर अम समर पयामी ओमस्री लक्ष्मी नारा याडा भ्याम नमहा भननना सकनोंचा तेस पची हजोर ले बिशेश कर तुलसी का दाल हरु छानभाने भागवानला चायदेन सकनोंचा तुलसी दलाने समर पयामी ओमस्री लक्ष्मी नारा याडा भ्याम नमहा भननना सकनोंचा अन्य आफु संका चड़ाओने भयका आरेक सामाग देरो आरफण गरी सके पची अफुले जानने का आरेती हरु गायरा अथफ़ा बजायरा भागवान का आरेती गर्यरा तीस पची हजोर ले बिहान मा पुजन गर्दे होनोंचा बने दीन भर ब्रतवसने साजक को समाय मा पणी पुजन गरने तेसरी गरने नतर रात्री मैं शकने गरने रात्री मा ब्रत को पुजन गरी सके पाची सुद्ध भोजन लिये रा भगवान लाई अरपण गरे रा निया आफूले लिये रा हजूर ले चेई एकादसी को ब्रतलाई समापन गर्न सक्ण होंचा अथवा एक दिन को एकादसी को ब्रतलाई समपादन गर्न सक्ण होंचा अब हजिर हला मंत्र स्वरूप मायो सन्स्कृत भासा मा रहे को पाप मोचनी एका दसी ब्रतको महत्मला प्रसुद गर्न गई राखे का सो अत्यंति भक्ति भाप्पूर्वक स्रावण गर्न होला अम अथा चत चैत्र क्रिष्ण एका दसी कथा पाप मोचनी एका दसी महत्म्यम युदिस्ठी रवबाच भाल्गु नस्य सिते पक्से सुरूता सामलकी मया चैत्र स्रक्रिष्ण पक्सेतु किम्नामै काजशी भवेत स्री क्रिष्ण वबाच स्रिडुराजेंद्र पक्षामी पाप मोचनी का ब्रतम्यल्लू मशो ब्रवीत प्रिष्ण मांधात्रा चक्रवर्तिना मांधातो वाच भगवं श्रोत मिच्छामी लोकानाम हितकाम्यया चैत्रमा सासिते पक्से किम्नामै काजशी भवेत कोविदी किम्भलं तस्या कथयस्व प्रसाहदत कृतम्त के नकिमापनोच स्रोत मिच्छामी बेष्टरात लोम सववाच स्रुयताम्राजसारदूल कामधा सिद्धिदात था कथा बिचेत्राशुभदा पापहा धर्मदायनी पुराचैत्र रथोद्धेसे हपसरवगडसेविते वसंत समय प्राप्ते पुस्पैराकुलिते वने गंदर्व कन्यास्त त्रैवरमंते सहकिन्णरे पाकसासन मुख्यास्चक्रीडंते चदिववकसह नापरं सुन्दरं किन्चेद्वनाचैत्र रथाद्वनं तस्मिन्बने तुमुनयस्तपंति बहुलंतपह सहदेवैस्तुमगवारमते मधुमाधवे एको मुनिबरस्तत्र मेधावी नामनामतह अप्सरास्तम्मनिवरम् मोहनायोपचक्रमे मन्जुगोसेति विख्याता भावं तस्यविचिन्वती क्रोस्तमात्रं सिता तस्य भयादास्त्रमसनिदव गायंति मधुरं सादुपीडयंति विपन्चिकाम् गायंतिम्तामथा लोक्य पुस्प चंधन वेष्टिताम् कामोपी विजया कांशी शिवभक्तम्मनिश्वरम् तस्या शरीरसं सरग सिवभैर मनुस्वरन क्रेत्वा भुर भोर धनुकोटी गुणं क्रेत्वा कटा अक्षकम् मारगडव नयने क्रित्वा पक्षयक्तव यथा क्रमं कुचव क्रेत्वा पटकुटिम् विजयायो पसं स्थिताम् मन्जुगोसा भवत तत्र कामस्य वबरूतिनी मेधा विनम्मुनिम्द्रेष्ट्वा सापिकामेन पेडिता मन्जुगोसा भवत तत्र कामस्य वबरूतिनी मेधा विनम्मुनिम्द्रेष्ट्वा सापिकामेन पेडिता यववनोद विन्नदे होसो मेधा व्यति विराजते सितो पवितसं बीतो दंडिस्मरै वापर मेधा वीवसतिस्मासव चबनस्य स्ट्रमे सुवे मन्जुगोसा स्थिता तत्र द्रिष्ट्वातं मुनिपुंगवं मदनश्यवशं प्राप्ता मंधं मंधम गायता रडद वलयसं योक्ता सिंजन्नु पुरमु मेखला गायंतिम भावसं योक्तां बीलोक्य मुनिपुंगवं मदनेन ससैनेन मीतो मोहवसं बलात् मंजुगोसा समागम्य मुनिम्द्रिष्ट्वात था बिदं अज्यवावकटाक्षैस्तु मोहयामा सचांगना अदसम स्थाप्प मेणामस्त सस्वजेतम्मुनिस्वरं बल्लिवाकुलिता ब्रिक्षम्वात वेगे नवेपिता सोपिरेमेतया सार्दम्मेदावी मुनिपुंगवं तस्मिन्नेवबनो देशेद्रिष्ट्वात देहमुतमं शिवततम्गतं तस्यकामत तवसम्गत ननिशाम्न दिनम्सोपिरमन जानातिकामुकह बहुलस्च गतकालो मुनेराचारलो पकह मन्जुगो सादेवलोक गमनायोप चक्रमे गच्छन्ते प्रतिवाचात रमंतम्मुनिपुंगवं मादे सुधियतम्मैयं स्वधामा गमनायमे मेदाव्योवाचा देवत्वं समायाता प्रदोसादो वरानने यावत प्रभात संध्यास्यात तावत्तिष्टममा अंतिके इतिस्रुत्वा मुनेर्वाक्यं भयवीता बभुवसा पुनर्वेर मयामा सतम्मुनिम् मुनिशत्तमं मुने सापबयाद वीता पहुलाण परिवत सरान बर्शाडं 5-5ent अशन्न बमासं दिनत्रयं सारे में मुनिना तेर नेशार्दमिवचा भवत साचतं पर्तिवाचाथ तस्मिन कालेगते मुनिम अदेशो दियतं ब्रह्मन गंतब्यम स्वग्रिहं मया बहुकाल गतं हैत्र गंत मेच्छामि साम्प्रतं मेधा ब्योवाच कालका प्रातकालो धुनै वास्ते शुरुयतं बचनमम कुरुवे संध्या महम यावत तावत तोंब इस्थिरा भव इति वाक्यम मुने सुरुतवा भैनच समा कुलास्मितं कृत्त तुछा तुस्ता केंचित प्रत्युवाच सुबिश्मिता अपसरा वाच कीयत प्रमाडी वी प्रेंद्र तब संध्या गता नवा मै प्रसादं कृत्वात्वाट्वा तुगत कालो बिचार्यतं इति तस्याबत्स शुरुत्त बिश्मयोत पुनलो चन साध्यात्वार इति वी प्रेंद्र प्रमाडँ म करोत तद समास्ट सप्तपंचा सद गताममत यासा नेत्रावं विस्वलेंगांस मुन्च मानुतिको पनहा कालरूपाम्चतम द्रिष्ट्वा तप सक्षय कारिणिंदुखारजितममत पोनीतम तद नयाक्षयं सकंपोस्टो मुनिस्तत्र प्रत्य वाचा कुलेंद्रिया सताम शशाप मेधावी त्वंपिसा चिभवेतिच दिक्वंपापे दुराचारे कुलते पातक प्रियेत शशापे नसा दगदा बिनयावनता सिता उवाच वत्चनम सुब्रु प्रसादम बांचती मुनिम प्रसादम कुरुबी प्रेंद्र सापस्या नुग्रहं कुरू सापदम पीडितास्मी कतमो धरडमम सताम संगोही फलती बच्चोबी सप्तमे पदे त्वया सहमम ब्रह्मन गता सुखा सुभाव समाईत स्मात कारणात स्वामिन प्रसादम कुरु सुब्रत मुनिर्वात स्त्रिडु मद्वचनम भद्रे सापा नुग्रहकारणम किम्खरो मित्वया पापेक्षयम नीतम हत्तप चैत्र सिक्रिष्ण पक्षेया भवेतेका दशीशुवा पाप मोचनिका नाम सर्वपाप छयंकरीम तस्या व्रते कृति सुब्रु पिसा चत्तम प्रया स्यतित्युक्त्वाताम समेदा विजागम पितुरास्रमं तमा अगतम समा लोक्य चिवन प्रतिवा चाहकीमी तदभीतं पुत्रत्वया पुन्धया क्षया क्रिताहया मेदा व्यवा चा पापम क्रितं महतातरमी चापसरा मया प्रायस्चीतं पृहिताच एन पापक्षयों भवेत च्या भनवाच चैत्रस्यचा सिती पक्षे नामना वै पापमोचनी यस्या ब्रती कृते पुत्र पापरा सिछयम ब्रजेत इती सुरत्वा पितूर वाक्यम कृतम तेन ब्रतो तम गतम पापुंग्षम तस्य पुण्डय युक्तोब वुवसा सापिव मन्जोगो साच किरित्वा तत ब्रतमुत्तमं पीसा चत्त बिनिर्मुक्ता पापमोचनी का ब्रता दिभ्यरू पथरा सापि गताम नाकम बराप्सरा लोमस उबाचैत्तम भूत प्रवाबं ही पापमोचनी का ब्रतम पापमोचनी काम राजन एकुरुवंते चमान वाते साम पापम चयत किंचित्तत सर्वं छयमा ब्रजेत्पथना थ्रवडाज राजन गोसहस्रफल प्रजाब्रमह प्रोड़ाचै वसुरापो गुरुतल पगह ब्रत स्य चास्त करडाथ पापमोचनी का नामे एका दसी माहत्म सम्पूर्ण हवस्त दर्षक महन भाभरु आजको यस्तरिंखला मा हमिले पापमोचन एका दसी ब्रतको पूजन बीधिर बिशिस करी एका दसी माहत पलाई सर्वड़ करें भगवान श्री लक्ष्मी नारायाड को परम क्रिपा हजुर हरु माती सदा सर्वदारे रहोस हजुर हरु लाई हमिले प्रस्तुत गरें का सामागरी हरु कस्तो लागी रहेको उसे क्रिपा कॉमेंट करने ना भुलनुहला कि जिग्या साहरुसन सल्लाह सुजावन प्रतिक्रिया रुचन भने कॉमेंट वक्समा कॉमेंट करने भुलनुहला चैनल लाई सब्सक्राइब गरनुभैको चाहिना भने सब्सक्राइब गरनुहला और कुश्रेंग खलामा पुना भेठुने बाचा कर दे आजे के लागी विदा होना चाहन्चु नवसकार